वेलकम बच्चो तो इसके पहले हमने देखा कि डेरी वीटियो क्या होता है उसके बहुत सारे फार्मिलिस देखे हैं आज हम देखेंगे कि उसमें कुछ छोटे बुटे चीज़े आती है तो उसके छोटे से जो रूल्स होते है वो क्या है वो देखेंगे मान लेजे कि x से ज़्यादा function है जैसे कि example u is the function of x या ठेक है याने u is equal to f op x v is the function of x मतलब v is equal to f op x अब इसका ये मतलब नहीं कि दोनों के दोनों सेम होंगे क्योंकि ये function है जैसे example अगर मैं कहूँ u is equal to sin x लेता हूँ और v is equal to example log x लेता हूँ तो यहाँ पे क्या है trigonometric function है यहाँ पे logarithm में एक function है लेकिन दोनों के लिए variable को होना है हमारा x है दोनों के दोनों depend किसके उपर करते है x के उपर यहाँ पे ऐसा लिखने का मतलब ये नहीं कि दोनों सेम होंगे but these are the functions of x अलग-अलग functions हो सकते है लेकिन dependent of x यह धान में रखना है तो चलो कि अगर मान लेटी कि दो function है अब इससे ज़्यादा हो है तो भी rules यहीं लगने वाले है यहाँ पर यह धान में रखना तो दो function लेए हमने u और v which are the functions of x अगर मान लेटी कि उनके addition होती है डेरिविटी में उसके addition आती है तो करना क्या है दोनों को डेरिविटी दे दे देना subtraction में भी दोनों को डेरिविटी दे देना जैसे डेरिविटी of u प्लस x तो डेरिविटी of u प्लस डेरिविटी of v अगर माइनस आता है तो डेरिविटी of u minus derivative of v ठीक है तो addition, subtraction में दोनों को जितने भी होंगे 2, 3, 4 उन सब को क्या करना derivative दे देना, addition होगा तो addition करना, subtraction होगा तो subtraction करना ठीक है अगर उनका product आता है तो यहाँ पे ध्यान में रखना product rule मैं इसे क्या नाम दे देता हूँ product rule ठीक है product rule यहाँ को देन में रखना है, ठीक है, so क्या है product rule यहाँ पर जैसे, तो आप यह star point थोड़ा words में ध्यान में रखना है, कुन सा, first into derivative of second, plus second into derivative of first, चलो, come on, मेरे साथ बोलो, क्या बुलेंगे आप, first into derivative of second, plus second into derivative of first, example जैसे हमारे पास u और v इन दुनों का product है, multiplication है तो क्या काणना है, यहां पर देखो first कोन है u, second कोन है v तो हमने क्या कहा था, first first हैने कोन, u, into derivative of second, मतलब derivative of v, plus second, second का मतलब कोन है v, into derivative of first, मतलब derivative of you ह्यान में चिआखन में रखेंगे, हाँ Ice second into derivative of first, तो तो इस तरह से ध्यान में रखना, यहन्य, u into v का derivative, u into derivative of v, plus v into derivative of u, ध्यान में रखो, फिर उसके बाद में, यह है, u by v, मतलब division है, हम इसे नाम देंगे, quotient rule, क्या नाम देंगे इसको, quotient rule, ठीक है, quotient rule, यह आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, थोड ठीक है, क्या है, फिर से मेरे साथ बूलो, एक बार, second into derivative of first, minus first into derivative of second, upon second square, तो यहाँ पर जो उपर वाला है, यहन्य, numerator, that will be the first one, and the denominator में, जो आएगा, that will be the second one, तो करना क्या है, second, second यहने कौन, v into derivative of first, मतलब u, minus, ठीक है, first, first यहने कौन, u, derivative of second, मतलब कौन, v, upon second square, मतलब v square, ठीक है, ठीक है, तो यह कौछ, addition, subtraction, multiplication, division, ठीक है, यहने, some, difference, product, और, quotient, इनके क्या है, rules है, यह ध्यान में रखना, ठीक है, और बहुती, बहुती, एकदम, छोटे से, example से लेकर, हम यहाँ पर अभी, शुरुवात करते हैं, सो बच आपको जो question आएंगा, derivative पे, यह इस त करना है, इनका derivative निकलना है, ठीक है, so, चलो, answer में लेकर समय क्या करेंगे हैं, जो भी आपको दिया गया है, आप उसको पहले y is equal to ले लो, अब दुसरी पत्दती से जाएंगे, वो भी चलता, आप इस तरह से ले सकते हो, मैं ले लेता हूँ, ले, इसको y लेता हूँ, तो y y is equal to क्या समझो, 3x, y is equal to 3x, यहने थोड़ा लिखने में हमको थोड़ा सा अच्छा रहेगा, थोड़ा stylish होगा, ठीक है, अब हमको क्या करना है, इसका differentiation करना है, इसका derivative निकलना है, ठीक है, तो simple, आप यहाँ पे heading देंगे, differentiating with respect to x, ठीक है, क्या बोलेंगे, differentiating with respect to x, हम इस दर से, differentiating को आप इतना लिख दो, with respect to x, ऐसा आप लिख दीजे, ठीक है, क्या है पोड़ो इसको, differentiating with respect to x, चलो, तो देखो, differentiation जब करेंगे, derivative करेंगे, देखो बच्चों, जो equals होता है, equal का मतलब क्या है रहे, जो बात इधर, वही बात इधर, जो LHS में, वही RHS में, तो अ RHS में भी तो करना पड़ेगा, सो चलो, LHS का करते हैं, तो यहाँ पर y है, देखो, derivative लेने के लिए, इसके बाद simple द्यांद में रखो, differentiating करना है, यहने इतना पार्ट ले लेना, उसके बाद जो है, सो लगा लेना, जैसे, d by dx में क्या लेता हो, यहाँ पर, d by dx, साथ में को आता है, सो उसका derivative तो 0 होंगा, लेकिन constant किसी के साथ आता है, multiplication के form में, division के form में, तो भाई, उसको बाहर निकाल दो, यहाँ पर देखो, भला, 3x है ना, तो 3 को आप क्या कर लो, बाहर निकाल दो, मैं पहले से ही, इस 3 को बाहर निकाल देता हूँ, अब derivative किसका होंगा, सिर् पल, x, ठीक है, ऐसा लिख देते हैं, और मैं इसको सोट सा आगे, solve करना, शुरू कर देता हूँ, देखो, यह 3 constant है, यहाँ पर variable, with respect to x का आना, मतलब variable x होंगा, बाकि उसके अलाबा कुछ भी है, तो समझ जाए कि वो क्या है, constant है, ठीक है, तो, यह 3 है हमारे पास, अब, into, आप ही बताओ, मेरे भाई, d by dx, ठीक है, ds by dx, वैसे देखा जाए, तो mathematically कट जाएंगा, तो 1 रहेंगा, और वैसे मैंने कल आपको बताए भी ता, यहाँ पर formula लगेगा कौन सा, x power n का, formula क्या है, n, x power n minus 1, ठीक है, देखो, हम एकदम कम, यहाँ एकदम simple example से शुरूआत कर इसलिए, पूरा समझती है, आगे बढ़ो, यहाँ पे x power कुछ नहीं है, मतलब x power क्या होंगा, 1, तो यह अन के जगह पे 1, यहाँ पर x power यह अन के जगह पे 1, देखो, तो यह 1, x का power क्या हो जाएंगा, 0, और जिसका power 0 होता है, उसके value 1, इसलिए finally answer क्या होता है, 1, यह एक दूसरी बाट, dx से dx से कट जाएंगा, उससे भी 1 मिलेंगा, तो भई आपको जैसा ध्यान में रखना है, रखो, लेकिन फारविले याद करके ही, रखो मेरे बच्चों, जब तक यह फारविले याद नहीं करेंगे, आप कुछ नहीं कर पाएंगे, देखे, मैं कितना भी अ जितना इसा रट लो, या रट लो, एकदम बाई हार, बाई माउथ, एकदम रट लो, जो फारविले है, ठीक है, तो वो जब आप करेंगे, तो ही आपका भला होंगा, नहीं तो फिर भाई, आपको कोई कुछ नहीं, कोई नहीं बचा सकता आपको, डान में रखो, ठीक है, तो चलो, क्या हो जाएंगा, x का derivative 1, इसलिए फाइनल आंसर होंगा, dy by dx is equal to 1, so this is the derivative of given function 3x, यह जो given function है, इसका क्या है वो derivative है, ठीक है, चलो, आगे बढ़ते हैं, this is the question, चलो, फिर से, फट से, क्या लेलो, अभी देखो, अभी में fast करने वाल, एकदम simple बता है ना, एकदम slow motion में, अब फोड़ा fast करते हैं, चलो, बता हो, late, क्या बुलिंगे या, अंसर दे दे इसको, y is equal to minus m square x, मैं ने कहा, with respect to x है, मतलब variable x है, बाकि उसके सब में आता है, बाकि सब constant है, ठीक है, पहले तो heading नाल दो कौनसी, differentiating with respect to x, चलो, क्या होगा, left में dy by dx, यहाँ पर देखो मैं minus, और m square को common निकलता हो, बाहर निकलता हो, ठीक है, अब बचेगा यहाँ पर dx by dx, simple, यह minus m square है, x का derivative 1 होने वहना है, इसलिए minus m square into 1, finally, क्या होगा, minus m square, so, finally, मैं यहाँ पर लिखना चाहूँगा, dy by dx is equal to minus m square, ठीक है, तो इस तरह से आपको solve करना है, ठीक, चलो, next पे च चलो, क्या होगा, late, इसको मैं क्या ले लो, y is equal to minus x upon 3m, ठीक है, heading डालेंगे को उनसे, differentiate with respect to x, देखो, left में होगा, d by dx, y, ऐसा आप तो separately लिखो, या पिर ऐसा mix में लिखो, कोई फरक ने पड़ता, यहाँ पर, मैं कहूँगा, variable तो को ने, x है, बाकि सब तो constant है, तो minus, और कोन है, हमारे पास 3m, उसको भी निकाला, और भी तो आइसा थोड़ी दो लिखते हैं, ऊपर कुछ तो लिखना पड़ेंगा, तो कुछ नहीं, तो 1 लिख दो, क्या परक पड़ेंगा, ठीक है, अब, into, हमारे पास कोन बच्चा है, x, so, derivative of x, चलो, solve करो, this is minus 1 by 3m, into, इसका derivative चलो, बोलो, बट से, 1, यानि, final answer क्या होगा, dy by dx, is equal to minus 1 by 3m, ठीक है, बच्चो, so, इस प्रकार से करते जाना है, ठीक है, हम exercise में घुसेंगे, उसके पहले ये चोटी-चोटी चीज़े, उसका derivative कैसे, देखो, समय लगेगा, चलेगा, बस वो धंग से होना चलिए, जितना से करें, घुटना धांसे, ठीक है, चलो, आजा भी धर में, हमारे पास हमने, या पर कोई question लिखा नहिए, कोई हरकत ने, कभी-कभी हो जाता, बड़ी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी बात है, या फिर बड़ी-चोटी-चोटी-चोटी बात है, पहले इसको to x, ठीक है, जो चलो फट से बोलो, this is dy by dx, 5 को तो पहले बाहर निकाला, derivative of root of x by 2, अब आया थोड़ा सा बढ़ा, अब देखो मैंने root x का derivative बताया था, क्या था वो root x का derivative, देखो ना कला सुले के दिया था, root x, root x का derivative क्या था, 1 upon, बोलते जाओ, क्या था हमारे पास, 2 root x, 1 upon 2 root x था, ठीक है, तो अभी भी वह इसा ही answer होंगा, देखो पहली बात तो ये, this is why you, 1 upon, क्या कहा, ये 2 है, root में x है, x, लेकिन यहाँ पर क्या है, x by 2, so right here, x by 2, ठीक है, लेकिन मैंने जो कहा था, उससे पे ही focus करना है, क्या काता मैं नहीं, ठीक है, अगर simple x है, तो भी वही आएगा, लेकिन x by 2 है, मैंने कल clear cut, एक आपको star point लिखे दिया है, कि variable के अलावा, variable के अलावा कुछ और आता है, तो पहिरे फारविला तो लगा दो, लेकिन multiplication में जो extra का पारगा था, उसका भी derivative करो, अब multiplication में x के जगे पे कोल आया है, x by 2, तो हम क्या करेंगे, x का जो आया, चाहिए था x आया है, x by 2, तो उसका भी फिर से क्या करेंगे, अब derivative करेंगे, तो चलो करो, this is 5 upon, this is 2 root x by 2, और यहां से देखो, यह जो 1 by 2 है, इसको बाहर निकला, फिर से derivative हो जाएगा, x का, ठीक है, क्योंकि यह constant है, चलो चलो फटा फट, यह 1 by 2, तो 5 बन्जा फिर से 5, यह 2 टू जा 4 कर लो, यहाँ पर होगा हमारे पास, x by 2, इंटू x का derivative 1, इसलिए final answer होगा, dy by dx is equal to 5 बन्जा 5 upon 4 root x by 2, तो इस तरह से होगा, ठीक है, बच्चो, तो इस तरह से आपको करना है, ठीक है, चलो एक example मैं अपने मन से लेना चाहूंगा, एक अदा को ही, ठीक है, कोई भी एक example, root 5x, ठीक है, चलो यहाँ पर root 5x मुझको लेना था, मैंने लेन लिया, ठीक, चलो, तो काम करते हैं, फिर से answer में है, हमारे पास late, क्या कहेंगे, y is equal to root 5x, ठीक है, heading क्या होगी हमारी, चलो, heading क्या होगी, पटाफर, differentiating with respect to x, यार, बैच करते जाओ, आप कुछ नहीं बोलेंगे, अरे, नहीं कम से कम मेरे साम नहीं बोल सकते, अरे, मन के मन में ज़ बोलो, यार, चलो, ठीक है, चलो, बोलो, क्या होगा यहाँ पर, dy by dx, is equal to, derivative of, root of 5x, हो जाएगा, ठीक, अब उसके बाद में क्या करना है, देखो, ये, ये तो ये question होगी है, यार, देखो, ये root x है, root x के जगह पर, root 5x है, कोई problem नहीं है, पहले formula फिर से, x के जगह पर, जो, extra आया, उसका क्या करेंगे, हम, derivative, ये, derivative होगा, 5x का, ठीक है, चलो, अब, solve करना शुरू करो, तो, यहाँ पर, इतना, जो है, 1 upon 2, root 5x, है, यहाँ पर, 5, को मैं बाहर निकाल देता हो, ठीक है, और, derivative होगा, x का, is equal to, अब बच्चों, कभी-कभ बे, direct करना बे, सिखलो, 5 उसका, derivative, direct 5, क्योंकि 5 बाहर गया, x का, derivative 1, 1 into 5, 5, ठीक है, लेके, थोड़ा, starting है, इसलिए, थोड़ा, हर चीज़को, करके, देख रहे, ठीक है, तो, this is, 1 upon 2, root 5x, ठीक है, इंटो, 5, इंटो, यह, x का, derivative 1, और, इसलिए, फाइदल होगा, dy by dx, is equal ठीक है, नीचे में है, 2, और, यहाँ पर, root 5x, ठीक है, ठीक है, तो, इस तरह से, हमको, क्या करना है, बच्चो, स्वाल करना है, ठीक है, अब इसके, जैसे, और भी, बहुत सारे, starting, लेवल, पर, छोटे-छोटे, एक्जामपल, देखेंगे, और, फिर, हम, बड़े, लेव इसको, सॉल करिए, एक दूसरे को, बताइए, आप, एक दूसरे से, टैली करिए, ठीक है, बच्चो, सो, बाकी काम देखेंगे, बड़ में, बाए,